Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के हमारे इस क्लास में हम लोग अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं या किसे कहते हैं उसके संबंध में सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं। ठीक है, जिसके अंतर्गत हम लोग अनवीकरणीय संसाधन की परिभाषा देखेंगे, साथ ही साथ उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण उदाहरणों के बारे में भी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए बिना देर किए आज का हमारा यह इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं, समझते हैं अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं या किसे कहा जाता है। ओके, तो सर्वप्रथम हम लोग अनवीकरणीय संसाधन क्या होता है, किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा देखेंगे। तो जो अनवीकरणीय संसाधन है उसकी परिभाषा को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं या परिभाषित कर सकते हैं। ऐसे संसाधन जो पृथ्वी पर सीमित मात्रा में उपलब्ध है, जिनका उपयोग करने के बाद उनका भंडार कम हो जाता है तथा जो अपने आप नवीकृत नहीं हो सकते हैं या नहीं होते हैं, अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। ओके, अब इस परिभाषा को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, परिभाषा में क्या कहा जा रहा है? तो परिभाषा में यह कहा जा रहा है कि ऐसे संसाधन जो पृथ्वी पर सीमित मात्रा में उपलब्ध है। ठीक है, सीमित मात्रा में उपलब्ध है कहने का मतलब है इन संसाधनों की एक निश्चित मात्रा, ठीक है, पृथ्वी पर उपलब्ध है। ठीक है, निश्चित मात्रा कहने का तात्पर्य यह है कि यदि उनका उपयोग किया जाए, ठीक है, तो उस निश्चित मात्रा में से वो धीरे धीरे क्या होते जाएंगे, कम होते जाएंगे। यही चीज़ आगे लिखा हुआ है, जिनका उपयोग करने के बाद उनका भंडार कम हो जाता है। ठीक है, यदि कोई संसाधन निश्चित मात्रा में है या ये कहे एक सीमित मात्रा में है और यदि हम उसका इस्तेमाल करते रहे करते रहे तो एक समय ऐसा आएगा कि वे संसाधन जो है पूर्ण रूप से या पूरी तरीके से क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। ठीक है, क्लियर है। आगे कहता है इस परिभाषा में, तथा जो अपने आप नवीकृत नहीं होते हैं। ठीक है, ऐसे जो संसाधन हैं वे अपने आप नवीकृत नहीं होते हैं, या ये कह लें कि ऐसे जो संसाधन हैं उनका निर्माण जो है नहीं किया जा सकता। ठीक है, यदि उस संसाधन का या उस संसाधन की जितनी मात्रा का प्रयोग एक बार कर लिया गया उतनी मात्रा को वापस नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, या नहीं पैदा किया जा सकता। ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है, अनवीकृत कहा जाता है। ऐसे संसाधन जिनका निर्माण संभव नहीं है, ठीक है, या जो अपने आप निर्मित नहीं हो सकते या अपने आप को नवीकृत नहीं कर सकते, ठीक है, ऐसे संसाधनों को क्या कहा जाता है, अनवीकरणीय संसाधन कहा जाता है। समझ में आया?
आगे हम लोग उदाहरण के माध्यम से इस चीज़ को, इसकी परिभाषा को और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए उदाहरण की तरफ चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर अनवीकरणीय संसाधन के कुछ उदाहरण दिए हुए हैं, जिनमें से सबसे पहला जो उदाहरण है वह है खनिज तेल, दूसरा है लौह अयस्क और तीसरा है कोयला। तो देखिए यहाँ पर जितने भी उदाहरण लिए गए हैं, जैसे खनिज तेल हो गया, लौह अयस्क हो गया या कोयला हो गया, ठीक है, ये अनवीकरणीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आप सभी जानते होंगे कि ये जो खनिज तेल है, लौह अयस्क है और जो कोयला है, जिनका प्रयोग वर्तमान में मनुष्यों के द्वारा ईंधन के रूप में या दूसरे रूपों में किया जा रहा है, ठीक है, इनको बनने में सैकड़ों वर्ष लगे, सैकड़ों वर्ष, हजारों वर्ष लगे, ठीक है, जिनका प्रयोग जो है वर्तमान में मनुष्य जो है अपनी दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करते हैं, ठीक है। अब मानव जो है इन संसाधनों का लगातार उपभोग करते जा रहा है, प्रयोग करते जा रहा है, ठीक है। उससे क्या हो रहा है, चूँकि ये जो खनिज तेल है, लौह अयस्क है या फिर कोयला है, ठीक है, इनकी मात्रा सीमित है, ठीक है, यानी कि ये कभी भी ख़त्म हो सकते हैं। इनका यदि लगातार प्रयोग किया जाए या दोहन किया जाए तो एक समय ऐसा आएगा कि इनकी मात्रा जो कि पृथ्वी में मौजूद है, धरती में मौजूद है, वो ख़त्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी पूरी तरीके से, ठीक है। समझ में आ रहा है, ठीक है। इसीलिए इसको नाम दिया गया है अनवीकरणीय संसाधन। ऐसे संसाधन जिनको हम नवीनीकृत नहीं कर सकते, ठीक है। कोयला का इस्तेमाल करने के बाद उस कोयले को वापस उसके वास्तविक स्वरूप में हम नहीं ला सकते, जैसे जिस रूप में वो था, ठीक है, जिसका प्रयोग हमने अपने उपयोग के लिए किया या उपभोग के लिए किया, उस स्वरूप में हम उसको वापस कोयला नहीं बना सकते। ठीक वैसे ही खनिज तेलों का इस्तेमाल मनुष्य करता है, लौह अयस्क का इस्तेमाल जो है मनुष्य अपने आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करता है या जीवन को सरल बनाने के लिए करता है, तो उनको वापस हम उस स्वरूप में परिवर्तित नहीं कर सकते। या ये कहे कि मनुष्य जो है इन चीज़ों को दोबारा नहीं बना सकते हैं, इसलिए इनको अनवीकरणीय संसाधन कहा जाता है, क्योंकि ये प्राकृतिक रूप से तैयार होते हैं और प्राकृतिक रूप से तैयार होने के लिए इनको सैकड़ों हजारों वर्षों का समय लगता है, ठीक है, समझ आया। इसीलिए ऐसे संसाधनों को जो कि सीमित मात्रा में मौजूद है पृथ्वी में, क्या कहा जाता है इनको? अनवीकरणीय संसाधन कहा जाता है, क्योंकि हम इसको दोबारा नहीं बना सकते या तैयार नहीं कर सकते। क्लियर है? आशा करता हूँ आप लोगों को अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर, क्वेश्चन को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।